Hello guys, my name is Janvi Jethva and आप देख रहे हैं Janvi Jethva Makeover. आज मैंने वेयर की है कि पिंक कलर की साड़ी। आज हम आउटफिट की according pink and golden colour में I look करने वाले हैं। बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में और हम अब करते हैं वीडियो की स्टार्टिंग। छोटा सा ट्यूटोरियल है, सो पूरा देखिएगा वीडियो को ताकि आप भी सीख सके कि किस तरह से हम डिफरेंट वे में I look कर सकते हैं। आइए जल्दी से पहले आई बेस लगा लेते हैं, then उसके बाद स्टार्ट करते हैं हमारा I look. यहाँ पे मैंने एक वाइट कंसीलर अप्लाई कर दिया है। Then उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक लाइट पिंक शेड और उससे मैं अपनी क्रीज लाइन पे पहले अप्लाई कर रही हूँ एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से। Then उसके बाद मैं उसे एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ। और पीछे की ओर हमें एक we create करना है ताकि एक सॉफ्ट लुक मिल सके हमें। Then उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक डार्क पिंक शेड और उसे भी मैंने क्रीज लाइन पे अप्लाई कर दिया है। Then उसे भी हम अच्छे से मर्ज कर देंगे और आउटर कॉर्नर पे हमें एक वी शेप भी क्रिएट करना है, तो साथ ही में उसे भी हम क्रिएट करते जाएंगे। Then उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक वाइन शेड और उसे भी मैं पेंसिल ब्रश के हेल्प से अपनी क्रीज लाइन पे अप्लाई कर दूंगी ताकि एक पिंक कलर में हमें एक डेप्थ मिल सके। उसके लिए मैंने यहाँ पे वाइन शेड भी लिया है और उसे भी हम अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। Then उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटा सा पेंसिल ब्रश और उसकी हेल्प से मैं यहाँ पे ब्लैक कलर को अपनी क्रीज लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ और उसे भी ब्लेंड करती जा रही हूँ अच्छे से। और ध्यान रहे कि हमें एक एक कलर्स को अप्लाई करते जाना है, then blend करते जाना है। हमें एक साथ सारे कलर्स को अप्लाई करने के बाद ब्लेंड नहीं करना है, वरना जो हमें डेप्थ चाहिए या फिर जो हमें I look चाहिए वो हमारा बन के नहीं आएगा। सो इसे ध्यान में रखते हुए हमें सारे कलर्स को अप्लाई करने के साथ ही हमें ब्लेंड करते जाना है ताकि एक अच्छा सा एक सॉफ्ट लुक क्रिएट हो सके।
और यहाँ पे मैं क्रिएट कर रही हूँ एक कट क्रीज। सो मैंने यहाँ पे एक हाफ कट क्रीज क्रिएट किया है। सबसे पहले मैंने एक छोटा फ्लैट ब्रश लिया, उससे मैंने एक छोटी सी लाइन क्रिएट की। Then उसके बाद एक बड़ा फ्लफी नहीं सॉरी फ्लैट ब्रश, एक बड़ा सा फ्लैट ब्रश लिया और उसे भी मैं अप्लाई करती जा रही हूँ। और एक अच्छे से हमें एक यहाँ पे एक शेप क्रिएट करना है और इसे ही हम बोलते हैं कट क्रीज, जो कि हम कंसीलर की हेल्प से कर सकते हैं। अब उन्हीं कट क्रीज पर हमें गोल्डन शिमरी शेड अप्लाई करना है। सो मैंने एक फिर से नया फ्लैट ब्रश लिया है और उसकी हेल्प से मैं यहाँ पे गोल्डन शिमरी शेड अप्लाई कर रही हूँ। सो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ। और याद रहे कि जिससे हमने कट क्रीज क्रिएट की है वो ब्रश हमें नहीं लेना है, हमें कोई साफ कोई नया ब्रश ही लेना है शिमर अप्लाई करने के लिए। Then उसके बाद मैंने फिर से आउटर कॉर्नर पे पिंक और ब्लैक शेड अप्लाई करके उसे अच्छे से मर्ज कर दिया है ताकि जो हमारा आउटर कॉर्नर है वहाँ पे कोई भी हार्श लाइन क्रिएट ना हो। और यहाँ पे ब्लैक कलर के बाद मैंने पिंक कलर भी अप्लाई किया है आउटर कॉर्नर पे और उसे हाँ मैं एक फ्लफी ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। सो यहाँ पे मैंने दोनों आइज़ पे I look कर लिया है। हमारा आई शेडो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है दोनों आइज़ पे। अब बारी है आईलाइनर की। सो यहाँ पे मैंने आई मैजिक का आईलाइनर लिया है, जेल आईलाइनर, और उसे मैं अच्छे से अप्लाई करूँगी। और हमें वाटर लाइन के नज़दीक ही एक लाइन क्रिएट करनी है और मैं यहाँ पे एक छोटा सा विंग आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। देख सकते हैं आप कि किस तरह से मैं क्रिएट कर रही हूँ। आपको भी इसी तरह से धीरे धीरे आईलाइनर को अप्लाई करते जाना है। और यहाँ पर हमारा आईलाइनर होता है डन। Then उसके बाद मैंने फॉल्स आईलैशेस भी अप्लाई कर दिए हैं और मेरा बेस भी क्रिएट हो चुका है। सो ये बेस मैंने कैसे किया, सो इसके लिए भी एक अलग से वीडियो आने वाली है यूट्यूब पर और इंस्टाग्राम पर भी मैं पोस्ट करने वाली हूँ। सो जल्दी से ये वीडियो भी देखिएगा आप ज़रूर।
और मैंने इस लुक की ट्रांसफॉर्मेटिव वीडियो भी अपलोड की है इंस्टाग्राम पे, सो वो भी जल्दी से चेकआउट कीजिएगा। सो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है शगुन ब्यूटी पार्लर 27। सो वहाँ पर भी जाइए और मेरी रील्स एंड मेरी ट्रांसफॉर्मेटिव वीडियोस भी जल्दी से देखिए। सो यहाँ पे मेरे आईब्रोज भी फिल हो चुके हैं। Then उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ काजल, जो कि मैं अपनी वाटर लाइन के नीचे अपनी पूरी आइज़ पे अप्लाई कर रही हूँ। और ये हमें अपने हल्के हाथों से और धीरे से हमें करना है। Then उसके बाद मैंने लिया है एक फ्लैट ब्रश और अपनी काजल को मैं अच्छे से ब्लेंड करती जाऊँगी पिंक आई शेडो की हेल्प से, ताकि हमें एक सॉफ्ट लुक मिल सके। और इनसे हमारी आइज़ पे एक बैलेंस क्रिएट होता है कि जितना काम हम अपनी आँखों के ऊपर के एरियाज़ में करते हैं उतना ही काम हमें आँखों के नीचे भी करना चाहिए, ताकि एक बैलेंस क्रिएट होता है। इनसे I look जो है वो और भी ज़्यादा इन्हेंस होके आता है। सो यहाँ पे मैंने लिपस्टिक भी अप्लाई कर दी है। Then उसके बाद मैंने फेसेस कनाडा का सेटिंग स्प्रे अप्लाई कर दिया है अपने makeup सेट करने के लिए। So yeah here is my final look. So I hope कि आपको ये वाला I look informative रहा होगा एंड I hope कि आप ये लुक रिक्रिएट ज़रूर करेंगे और अगर करते हैं तो मुझे टैग ज़रूर कीजिएगा इंस्टाग्राम पे। सो मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।